स्वास्थ और सौंधरी के वीडियोज को देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बगल के बेल आइकन को प्लिक कर दे ताकि हमारे आने वाले वीडियोज की अपडेट्स आपको मिलती रहे स्वास्थ और सौंधरी नमस्कार दूस्तों, स्वास्थी और सौंधरी में आपका एक बार फिर से स्वागत हैं आज हम इस वीडियो में बात करेंगे बालो में सरसो तेल के साथ लॉंग लगाने की कुछ पहतरीन फायदू के बारे में सरसो तेल बालो की ग्रोध बढ़ाने से लेकर बालो का टेक्स्टर सुधारने तक में काफी प्रभावी माना जाता है सरसो तेल बालो की फ्रीजनेस और ट्राइनेस को दूर कर उन्हें सौफ और शैनी बनाने में मदद करता है सरसो के तेल में कई ऐसे पोशक तक तो मौजूद होते हैं जो बालो को पतला और दो मुहा होने से बचाते हैं इसके साथ ही लॉंग बालो को तेजी से बढ़ाने में आपकी काफी मदद कर सकता है लॉंग ना किबल बालों को जड़ने वा कमजोर होनी से रोकता है बलकि रिग्रोथ में भी मदद करता है। लॉंग में कई तरह के विटामिन, मिनरल्स और एंटी ऑक्सिडेन पाई जाते हैं जो बालों को अंदर से पोशन देता है जिससे बालों से जुरी समस्याएं धीरे धीरे दूर होने लगती है। देखा जाए तो सरसो तेल और लॉंग दोनों को अलग अलग भी इस्तेमाल करना फायदे मन माना जाता है। लेकिन जब दोनों को साथ मिलाकर लगाया जाता है तो फायदा काफी जादा बढ़ जाता है। तो फिर सरसो तेल यानि मस्टर्ड ओयल के साथ लॉंग को अपने बालों में कैसे अपलाई करना है इसके बारे में जाने के लिए बनेरे इस वीडियो के साथ इसके लिए एक लैडल में तीन से चार चमच सरसो तेल ले ले इसके बाद इसमें 15 से 20 नग लॉंग डाल दे इसके बाद गैस आन करके इसे 10 मिनट के लिए धीमी आजबर पकाए जब यह अच्छे से पक जाए तब गैस बंद करके इसे ठंडा होने दे जब यह पूरी तरह से ठंडा हो जाए तब इसे छनी की सहाथा से चान कर ड्रॉपर बोतल में भड़ ले और हेर सिरम की तरह इस्तमाल करे सरसो तेल और लॉंग से बना हेर सिरम बालों के लिए काफी फायदबन माना जाता है इस हेर सिरम के नियमत इस्तमाल से बालों की ग्रोथ काफी तेजी से होने लगते है साथी बालों का आसमे बकना भी बंद हो जाता है तो फिर आज आपने इस वीडियो में बालों में सरसो तिल की साथ लॉंग लगाने की कुछ बहतरिन फायदों के बारे में जाने आशा है आपको हमारा ये वीडियो अवशे ही पसंद आया होगा हमारे नएने स्वास्ति और सांदरी संबंदी जानकारियों को पानी के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले तथा हमारे वीडियो पसंद आई बिसी लाइप और शेयर चरूर करें ताकि इसी तरह हम नएनी जानकारियों आप तक पहुचाते रहें धन्यवाद